Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel AMJ4YOU में। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा था कि हमने अपने लास्ट वीडियो में जो ओला स्कूटी से पासकोड रिलेटेड इश्यू था उसी से रिलेटेड हमने वीडियो बनाई थी कि कैसे आप उसको रीसेट कर सकते हैं। और आज की जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए इंफोटेनमेंट सिस्टम से रहने वाली है। तो सबसे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बिना टाइम ख़राब किए आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए AMJ4YOU को and press the Bell Icon ताकि जो भी हमारी नई वीडियो है वो आप लोगों तक पहुँच पाए। तो आज का वीडियो दोस्तों रहने वाला है आपका जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है, जो डिस्प्ले दिया गया है आपकी ओला स्कूटी में, उसमें क्या-क्या उसकी Display Settings रहने वाली है, क्या-क्या ऑप्शंस हमें उसमें मिलते हैं, कहाँ से आप उसकी ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, कहाँ से आप पासकोड चेंज कर सकते हैं, कहाँ से आप उसकी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो।
तो अब बात आती है दोस्तों इसकी डिस्प्ले की सेटिंग्स क्या क्या हैं, वो मैं आप लोगों को एक बार बता देता हूं। अगर ये जो इसका होम डिस्प्ले है वो आपको यहाँ पे कुछ ऐसे देखने को मिलेगा। जब आप इसको स्लाइड करोगे तो यहाँ पे आपको होम बटन, इसके बाद आपका नेविगेशन, देन आपका म्यूजिक, सेटिंग्स। जैसे ही आप इसकी होम बटन पे जाओगे आपको यहाँ पे दिखना है from where you should we go. यहाँ पे आपकी जो भी आ, कहाँ पे आप ही आप हो या कहाँ के नज़दीक में कोई चीज़ क्या है वो आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे आपका अगर आप मोबाइल कनेक्ट करना चाहते हो तो वो आपका कनेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जैसे ही आप इसकी सेटिंग्स में जाते हैं, सेटिंग्स में जाओगे तो सबसे पहले आपको जो देखने को मिलेगा वो है साउंड सेटिंग। जैसे साउंड सेटिंग पे क्लिक करोगे आपके इधर आपके ऑप्शंस अवेलेबल हो जाएंगे और राइट साइड में जो आपकी साउंड है वो आप लोगों को दिख जाएगी। इसको आप मूव कर सकते हो या साउंड अप एंड डाउन कर सकते हो। इसके बाद आपका ब्लूटूथ है, ब्लूटूथ पे जब भी आप जाओगे यहाँ पे आपका ब्लूटूथ ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप मोबाइल से कनेक्ट करना चाहते हो तो मोबाइल आपका कनेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आप आता है डिस्प्ले का ऑप्शन। तो डिस्प्ले में अगर आप नाइट में मूव कर रहे हो तो आप इसको डार्क मोड रख सकते हो, अगर आप डे में कर रहे हो तो इसको लाइट मोड कर सकते हो। तो ये कुछ सेकंड्स लेता है चेंज होने में। अभी आपको दिख रहा होगा कि अभी आपका डे मोड में आ गया है। ये आपकी ब्राइटनेस कम एंड ज़्यादा कर सकते हो, तो ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसके बाद आता है पासकोड। यहाँ पे आप अपना जो करंट पासकोड है वो, उसके बाद अगर आप इसको अपडेट करना चाहते हो तो वो पासकोड आप लगा सकते हो। इसके बाद आपका अबाउट में ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे इसका आता है कि डिस्टेंस कितनी ट्रैवल की है, purchase on, software version, Bluetooth address and WiFi address. इसके बाद अगर इसका जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो यहाँ पे आप सॉफ्टवेयर आप देख सकते हो कि your Ola scooter is up to date. अभी जो भी नेक्स्ट वर्जन आएगा उसके बाद ये ऑटो डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। तो ये इसके डिस्प्ले में ऑप्शंस आते हैं। यहाँ पे ऑल सेटिंग्स जो भी ऑप्शंस जैसे कि आपके एक एंड्रॉयड फ़ोन में बेसिक होते हैं वही इसका इंटरफेस रहने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो बैटरी परसेंटेज है वो कितनी है, टेम्परेचर कितना दिया गया है एंड जो तीनों मोड्स हैं इको, नॉर्मल एंड स्पोर्ट, उसमें आपका रन कितना मिलने वाला है। डिस्टेंस अभी आपने एक किलोमीटर का ट्रैवल किया है, average speed ten kilometre per hour है, टॉप स्पीड अभी जो आपने रखी है वो थर्टी फाइव तक ही रन की है। यहाँ पे इसको अगर आपका कोई टेक्निकल असिस्टेंस के लिए आपको चाहिए तो वो आपको नंबर दिया गया है।
अगर आप वापस होम बटन पे जाना चाहते हो तो यहाँ पे आप होम पे क्लिक कर सकते हो, ये होम पे आ जाएगा। तो ये डिस्प्ले की सेटिंग्स रहने वाली है। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो इसको आप रिबूट कर सकते हो। जैसे कि हम नॉर्मल फ़ोन हैंग हो जाता है तो उसको रिबूट करते हैं, तो सेम वे में इसको भी हम रिबूट कर सकते हैं।
तो कैसे आप इस स्कूटी को, अगर आपका जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो हैंग हो जाता है या आपकी लॉक अनलॉक में प्रॉब्लम आती है तो आप उसको कैसे रीसेट कर सकते हैं, उसका वीडियो मैं आप लोगों के लिए एक सेपरेट तैयार करूंगा। उसमें जो कंप्लीट ये बताऊंगा कि आप इसको रिबूट कैसे कर सकते हो। तो बने रहिए हमारे साथ और कुछ ऐसी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा YouTube channel AMJ4YOU and press the Bell Icon, ताकि जो भी हमारी नई वीडियोज आए आप लोगों तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच पाए। तो चलिए मिलते हैं कुछ ऐसी वीडियो के साथ अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए good bye, take care and thank you.